नमस्कार मेरे साथियों, कैसे हैं दोस्तों आप सब? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे और अपनी आने वाली सभी परीक्षाओं की तैयारी बहुत ही बढ़िया तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों आज आपके जो होंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे, जो कि हिंदी साहित्य के इंपॉर्टेंट पंद्रह से लेकर तीस क्वेश्चन होंगे और एक से लेकर पंद्रह तक क्वेश्चन हमने पार्ट ए में करा दिए हैं अपने हिंदी साहित्य मेन चैनल पर, आप सभी वहाँ जाके देख सकते हैं। तो आज से हम पंद्रह से तीस क्वेश्चन करेंगे जो कि आदिकाल के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे, जो कि हमारे चैनल हिंदी साहित्य से हैं। और आप सभी लाइक शेयर सब्सक्राइब तो करते ही रहेंगे और इंपॉर्टेंट जो पंद्रह क्वेश्चन होने वाले हैं ये देखेंगे आदिकाल के, समझ गए? ये इंपॉर्टेंट होंगे आप सभी के लिए, जो भी आपके कंप्यूटर एग्जाम होंगे यूजीसी नेट जेआरएफ से लेकर टीजीटी पीजीटी और जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी के एंट्रेंस एग्जाम होने वाले हैं एमए हिंदी के लिए, उन सभी में ये बहुत ही कारगर सिद्ध होंगे। बिल्कुल, तो देखते हैं फिर आखिर हमारे पंद्रह क्वेश्चन क्या हैं ये और इंपॉर्टेंट होंगे, इसको आप नोट डाउन करना। और ये आपकी मास्टर क्लास होगी, इसके अंदर चैप्टर वाइज चला जाएगा और हिंदी साइट टू पॉइंट ज़ीरो पे आप जाके जो है इसके मॉक टेस्ट कर सकते हैं। तो मॉक टेस्ट आपको नौ बजे सुबह में मिलते हैं और नौ बजे रात के अंदर आपको जो है चैप्टर वाइज जितने भी क्वेश्चन होते हैं वो कराए जाते हैं। तो आदिकाल चल रहा है इस समय, तो आदिकाल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पंद्रह से तीस हम कर लेते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर सोलहवां है आपकी स्क्रीन पर, हिंदी साहित्य के, हिंदी साहित्य के आदिकाल को, हिंदी साहित्य को आदिकाल को अपभ्रंश काल किसने कहा है? देखिए तो इसमें चार ऑप्शन आपके दिए गए, आशा करते हैं आप सभी इसका सही विकल्प लगाएंगे। तो बताइए इसका सही विकल्प क्या होगा? Option number A Chandradhar Sharma Guleri, option number B Ramchandra Shukla, option number C Rahul Sankrityayan या ऑप्शन नंबर डी वासुदेव सिंह। तो इन चारों में से सही विकल्प क्या होगा आप सभी बताएंगे और आशा करते हैं आप सभी इसका सही विकल्प बताएंगे। तो बताइए ऑप्शन नंबर इसका क्या ठीक होगा। और ये जो हमारा क्वेश्चन है ये यूजीसी नेट जेआरएफ का क्वेश्चन है और इसके अंदर हमारा जो सही विकल्प होगा आप सभी सही बता रहे हैं, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा चंद्रधर शर्मा गुलेरी। इसके अंदर ऑप्शन नंबर ए इसका सही विकल्प होने वाला है, बिल्कुल A option is correct. Question number सत्रह आप सभी की स्क्रीन पर और आप सभी इसका सही विकल्प बताएंगे। आदिकाल को बीजवापन काल किसने कहा, बताइए। Option number A Hazari Prasad Dwivedi, option number B Mahavir Prasad Dwivedi, option number C Ramchandra Shukla या option number D Ram Kumar Verma. तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों में आपका सत्रहवां क्वेश्चन है, सत्रहवें क्वेश्चन का आपका सही विकल्प होगा यहाँ पर हमारा बिल्कुल महावीर प्रसाद द्विवेदी जी, जो कि बीजवापन काल महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के कहा है। किसने कहा है? महावीर प्रसाद द्विवेदी जी। क्वेश्चन नंबर अठारहवां आप सभी की स्क्रीन पर, और यहाँ आपसे पूछा गया कि आदिकाल के साहित्य को, आदिकाल का साहित्य का प्रमुख रस कौन सा था? प्रमुख रस बताना है आपको, इसके अंदर प्रमुख रस कौन सा था। और ऑप्शन है आपका ए शांत रस, बी करुण रस या सी वीर रस या हास्य रस। तो बताइए इसमें जो है अठारहवें का हमारा सही विकल्प क्या होगा इन सभी में से इंपॉर्टेंट है और आप सभी इसका सही विकल्प बताएंगे। और अठारहवें में जो हमारा सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, वीर रस प्रधान था। कौन सा रस था? वीर रस। क्वेश्चन नंबर उन्नीसवां आप सभी की स्क्रीन पर और आप सभी इसका सही विकल्प बताएंगे। तो इसमें बताइए इसमें सही विकल्प क्या होने वाला है।
दोस्तों यहाँ पे थोड़ा एक गलत टाइप हो चुका है और यहाँ पे आएगा अपभ्रंश को पुरानी हिंदी मानते हुए, यहाँ पर है, इसको छोड़ेंगे हम, इसको हम थोड़ा काट देंगे और इसका है यहाँ पर अपभ्रंश। अपभ्रंश को पुरानी हिंदी मानते हुए हिंदी साहित्य का आरंभ सातवीं से आठवीं शताब्दी किसने माना है? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा Ramchandra Shukla, B Chandradhar Sharma Guleri, option number C Rahul Sankrityayan या ऑप्शन नंबर डी हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो बताइए इसका सही विकल्प क्या होगा। और यहाँ पर आपको पूछा गया कि अपभ्रंश को पुरानी हिंदी मानते हुए हिंदी साहित्य का जो आरंभ है सातवीं से आठवीं शताब्दी किसने माना है? तो रामचंद्र शुक्ल, चंद्र चंद्रधर शर्मा गुलेरी या राहुल सांकृत्यायन या हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। तो यहाँ पर जो हमारा सही विकल्प जाएगा Chandradhar Sharma Guleri, option number B चला जाएगा। बिल्कुल इसका जो करेक्ट आंसर है, अपभ्रंश को हिंदी मानते हुए सातवीं से आठवीं शताब्दी के बीच जो है इसका आरंभ माना गया है। बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी इसका सही विकल्प हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस है यहाँ पे आपका, और यहाँ आपसे पूछा गया कि आदिकालीन साहित्य के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो आदिकालीन साहित्य के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा, आदिकालीन साहित्य, आदिकालीन साहित्य शुद्ध अपभ्रंश के अपभ्रंश समय है। और बी में बोला गया है आपसे आदिकालीन साहित्य शुद्ध हिंदी में है, आदिकालीन साहित्य अपभ्रंश भाषा में हिंदी में है और आदिकालीन साहित्य शुद्ध प्राकृत में है। तो ऑप्शन देखिए और इसका सही विकल्प बताइए, इस क्वेश्चन का सही विकल्प क्या होगा। तो बीस का जो हमारा सही विकल्प विकल्प होगा आदिकालीन साहित्य अपभ्रंश भाषा हिंदी में है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही विकल्प होगा। बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी बीस का हमारा ऑप्शन नंबर सी सही विकल्प होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये सभी के सभी यूजीसी नेट जेआरएफ। मुझे एक स्टूडेंट का कमेंट आता है कि भैया जो आप क्वेश्चन कराते हैं कहाँ से कराते हैं, तो मैं हर बार आपको वीडियोस में बताता हूँ। इसका मतलब आप वीडियो पूरी नहीं देखते हैं, क्योंकि हर वीडियो में आपको मैं बताता हूँ जो क्वेश्चंस होते हैं TGT, PGT, NET, JRF के क्वेश्चंस होते हैं और लास्ट ईयर के क्वेश्चंस होते हैं एंट्रेंस एग्जाम के। तो ये बार बार क्वेश्चन नहीं आना चाहिए कि मतलब बार बार एक, एक ही मॉक टेस्ट में यही क्वेश्चन आता है कि भैया कहाँ से क्वेश्चन आते हैं ये। तो क्वेश्चंस आपको मैंने बताए हैं, समझ गए। और अगर ये क्वेश्चन ठीक नहीं होते तो जैसे कि दिल्ली यूनिवर्सिटी और JNU में एडमिशन हो रहे हैं हमारे मॉक टेस्ट सीरीज से, तो वो नहीं होते अगर ये क्वेश्चन ठीक नहीं होते, समझ गए ना। तो दो JNU में इस बार स्टूडेंट्स का हमारे चैनल से हुआ है। और दिल्ली विश्वविद्यालय का आपको मैंने थर्ड मॉक टेस्ट में भी एक स्टूडेंट ने कमेंट किया था कि भैया हमारा दिल्ली यूनिवर्सिटी में हो चुका है, तो मैंने पिन भी कर दिया उसको, उस स्टूडेंट को पिन भी करा है कमेंट को, तो आप सभी देख सकते हैं। और TELEGRAM CHANNEL पर मैंने स्क्रीनशॉट भी सेंड किए हैं, समझ गए। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं, ये ना पूछा करिए कि कहाँ से क्वेश्चंस आ रहे हैं, आप क्वेश्चंस करिए, ये ना आए तो कहिए, समझ गए। लास्ट ईयर से लास्ट ईयर बच्चों का एडमिशन होते आ रहे हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं इसलिए कराए जा रहे हैं आप सभी को, समझ गए। बाकी हम आगे क्वेश्चन चलेंगे और उन सब बातों को छोड़ेंगे हम। क्वेश्चन नंबर इक्कीसवां है और यहाँ पर आप जो है सही विकल्प इसका बताएंगे, तो इसमें सही विकल्प क्या होगा बताइए आप। क्वेश्चन नंबर इक्कीसवां है, आदिकालीन कृतियों में नोटिस मात्र है, आदिकालीन कृतियों में नोटिस मात्र है। और यहाँ जो ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर ए देखेंगे हम, कीर्तिलता पदावली, जय मयंक जसचंद्रिका, कीर्ति पताका। फिर ऑप्शन नंबर सी कीर्तिलता और खुमान रासो, या ऑप्शन नंबर डी पृथ्वीराज रासो या परमाल रासो। तो जो एक कृति है आदिकालीन कृतियों में नोटिस मात्र है, तो हमारा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी माना जाएगा, जय मयंक जसचंद्रिका कीर्ति पताका। बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल ठीक हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर बाईसवां है और यहाँ पर आपको बताना है आदिकालीन काव्य की प्रवृत्ति नहीं है। आदिकालीन काव्य की प्रवृत्ति नहीं है। ध्यानपूर्वक क्वेश्चन को सुनेंगे और सही विकल्प लगाने का प्रयास करेंगे। तो ऑप्शन नंबर ए है हमारा प्रबंध एवं मुक्त काव्य की रचना, ऑप्शन नंबर बी धार्मिक साहित्य की रचना, ऑप्शन नंबर सी प्राचीन खड़ी बोली का प्रयोग, या ऑप्शन नंबर डी वीर तथा श्रृंगार रस की प्रधानता। तो बताइए इसमें सही विकल्प क्या होगा? और इसमें जो हमारा सही विकल्प जाएगा प्राचीन खड़ी बोली का प्रयोग, जो कि आदिकालीन काव्य प्रवृत्ति नहीं है, आदिकालीन काव्य की प्रवृत्ति नहीं है, प्राचीन खड़ी बोली का प्रयोग, खड़ी बोली का प्रयोग नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सी लगाएंगे और इस पे जो हमारा सही विकल्प होगा प्राचीन खड़ी बोली का प्रयोग। तो यहाँ दोस्तों प्रयोग कर लेना, प्रयोग हो जाएगा बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर तेईस में दिया गया है, यहाँ पे पूछा कि आदिकालीन काव्य में किस प्रवृत्ति का अभाव है। अभाव बताना है किस प्रवृत्ति को नहीं लिया गया, मतलब अभाव इसकी कमी थी। तो देखिए ऑप्शन नंबर ए भक्ति की, या बी श्रृंगार की, ऑप्शन नंबर जो सी है हमारा प्राकृतिक चित्रण की, या ऑप्शन नंबर डी राष्ट्र चेतना। तो आदिकालीन काव्य की जो आदिकालीन काव्य है उसमें जो किस प्रवृत्ति का अभाव था, तो राष्ट्रीय चेतना का अभाव था। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ सही विकल्प होगा, किस प्रवृत्ति का अभाव था, तो राष्ट्र चेतना का अभाव था। ऑप्शन नंबर डी सही विकल्प होगा। क्वेश्चन नंबर चौबीसवां है और यहाँ से पूछा गया कि इनमें से हिंदी साहित्य का इतिहास जो है किसने नहीं लिखा है। हिंदी साहित्य के जिस जिसने इतिहास लिखे हैं आपको याद होंगे, और बताइए इसमें से किसने हिंदी साहित्य का जो इतिहास है नहीं लिखा है। तो देखिए मैं आपको ऑप्शन बता देता हूँ, ए नगेंद्र, बी लक्ष्मी सागर और सी रामकुमार वर्मा या डी बच्चन सिंह। तो हिंदी साहित्य का जो इतिहास है इसमें से हम देख रहे हैं कि नगेंद्र जी ने तो लिखा नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा, जबकि लक्ष्मी सागर ने लिखा है और रामकुमार वर्मा जी ने लिखा है, डॉक्टर बच्चन सिंह ने लिखा है। तो बिल्कुल ये ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन नंबर ए इसका सही विकल्प होने वाला है। तो पच्चीसवां क्वेश्चन है यहाँ पे आपका, और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यूजीसी नेट जेआरएफ के जो पुराने समय में पेपर हुए हैं 2009 से लेकर 10 तक के, तो उनमें से ये क्वेश्चन है। और इसमें पूछा गया कि आचार्य शुक्ल के अनुसार हिंदी साहित्य का अभिवार्य कब से माना जाता है। तो बताइए इसका सही विकल्प क्या होगा। ऑप्शन नंबर ए प्राकृत से, ऑप्शन नंबर बी संस्कृत से, या ऑप्शन नंबर सी प्राकृतिक की अंतिम अवस्था से, प्राकृतिक की अंतिम अवस्था से, या डी पाली से। तो बताइए सही विकल्प क्या होगा। आचार्य शुक्ल के अनुसार जो हिंदी साहित्य का अभिभार्व माना गया है वो कब से माना गया है? प्राकृतिक की अंतिम अवस्था से, समझ गए, अंतिम अपभ्रंश अवस्था। दोस्तों इसमें जो है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, इसको थोड़ा सा आप सही करेंगे, प्राकृतिक की अंतिम अपभ्रंश, अपभ्रंश अवस्था से, बिल्कुल याद करेंगे इसको, अपभ्रंश, अपभ्रंश अवस्था से।
समझ गए? अपभ्रंश अवस्था से, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। तो क्वेश्चन नंबर छब्बीसवां है आपसे, और यहाँ आपसे पूछा गया कि अपभ्रंश के प्रथम महाकवि कौन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये पीजीटी लेवल के एग्जाम में क्वेश्चन आया था और, और सभी स्टूडेंट्स ने इसका सही विकल्प लगाया था। आशा करते हैं आप भी इसका सही विकल्प बताएंगे। तो अपभ्रंश के प्रथम महाकवि कौन है? ए हेमचंद्र, बी स्वयंभू या सी राम सिंह या ऑप्शन नंबर डी सोमप्रभा सूरी। तो जो ऑप्शन है यहाँ पर रामचंद्र शुक्ल, बिल्कुल रामचंद्र शुक्ल इसको ले लिया जाएगा। और बताइए इसके अंदर सही विकल्प क्या होगा? तो A Hemchandra, B Swayambhu, C Ramchandra, Ram Singh या रामचंद्र शुक्ल। बताइए सही विकल्प क्या होगा इसके अंदर? अपभ्रंश के प्रथम महाकवि कौन माने जाते हैं? बिल्कुल आप सही बता रहे हैं, ऑप्शन नंबर बी पे लगा देंगे। प्रथम महाकवि जो है हमारे ऑप्शन नंबर बी स्वयंभू। दोस्तों क्वेश्चन नंबर सत्ताईसवां, इसमें थोड़ा सा जो है मिस्टेक है और इसमें सही कर दिया है मैंने। चौरासी सिद्धों में सर्वप्रथम जो चौरासी सिद्धों में सर्वोच्च स्थान किसका है? चौरासी शब्दों, चौरासी सिद्धों में, शब्द नहीं है यहाँ पर, इसको गलत करेंगे हम। चौरासी सिद्धों में प्रथम जो है वो किसका है, कौन थे बताइए। तो ऑप्शन इसके मैं बता देता हूँ आप सभी को, जो इसमें सही विकल्प होगा आपको ये बताना है। और ये थोड़ा सा हम इसके अंदर करेक्ट कर लेंगे, आप सभी करेक्ट करेंगे इसके अंदर, मैं थोड़ा सा नीचे करता हूँ। ये क्वेश्चन है हमारा, चौरासी सिद्धों में सर्वोच्च स्थान किसका है? तो ये थोड़ा टाइपिंग एरर है इसके अंदर, गलत टाइप हो चुका है ये। तो इसमें जो है ऑप्शन आपका सबरपा, सरहपा, लुईपा या स्वयंभू। तो बताइए इसके अंदर चौरासी सिद्धों में, आप ऐसे समझिए कि चौरासी सिद्धों में सबसे सिद्ध कौन थे, सर्वोच्च स्थान किसका माना गया है? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी। ऐसे ही आप क्वेश्चन को समझिए बस। दोस्तों इस क्वेश्चन को थोड़ा सा एक बार और देखना आप सभी को, मैं दोबारा से बताता हूँ, क्वेश्चन थोड़ा सा गलत हुआ है। तो इसमें ये ऑप्शन नंबर सी नहीं होगा, बिल्कुल सी नहीं होगा। चौरासी सिद्धों में सर्वप्रथम जो है सिद्ध कौन है, सर्वप्रथम सिद्ध जो है, प्रथम सिद्ध कौन है? तो बिल्कुल सरहपा होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा इसके अंदर। तो ये गलत है क्वेश्चन, मतलब ये इसमें क्वेश्चन और ऑप्शन भी थोड़े गलत हो चुके हैं। इसमें जो है सरहपा आप लगाएंगे, चौरासी सिद्धों में सबसे ऊपर थे सरहपा, समझ गए बिल्कुल। ये आपका जो है क्वेश्चन इसमें ठीक हुआ। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईसवां आप सभी के सामने, और यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि पुष्य या पुंड को हिंदी का प्रथम कवि किसने माना है? तो बताइए, शिव सिंह सेंगर जी ने या मिश्र बंधु ने या राहुल सांकृत्यायन जी ने या हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने? तो पुष्य या पुंड को हिंदी का प्रथम कवि किसने माना है? और यहाँ हमारा सही विकल्प होगा option number A, option number A हो जाएगा, बिल्कुल ई, बिल्कुल ए हो जाएगा इसका सही विकल्प। बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और यहाँ पे जो हमारा क्वेश्चन है वही क्वेश्चन है, पर इसमें थोड़ा सा अलग है। वहाँ पूछा गया था कि प्रथम सिद्ध कौन है, समझ गए, चौरासी सिद्धों में प्रथम सिद्ध कौन है, तो सरहपा थे। और यहाँ पूछा गया कि चौरासी सिद्धों में सर्वोच्च स्थान किसका है, तो चौरासी सिद्धों में सर्वोच्च स्थान जो है सरहपा का है, लुईपा या सबरपा या देवसेन। तो बताइए इसके अंदर सही विकल्प क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर इसके अंदर जो है इस क्वेश्चन में ये लग जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, समझ गए, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फिर।
और यहाँ से आपका जो है तीस क्वेश्चन जो है कंप्लीट होते हैं आदिकाल के। और प्रबंध चिंतामणि के रचयिता कौन है आपसे पूछा गया है, धनपाल, मृतुंग, रोडा कवि या राम सिंह। तो बताइए इसके अंदर सही विकल्प क्या होगा? तो ऑप्शन मेरे जितने भी भाई बहन इसके अंदर ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं, बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। और ये हमारा जो है ड्यू के एग्जाम में आया था, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को रखा इसके अंदर, समझ गए। तो यहाँ आपके जो है पूरे तीस क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। और मैं आप सभी को बता दूँ, जैसे भी इसके अंदर कोई और इन्फॉर्मेशन आएगी आप सभी के एग्ज़ाम से रिलेटेड तो आप सभी को पता चलेगी। बाकी हम आप सभी को बता दें, देखिए जैसे भी मुझे नेक्स्ट पता चलेगा कि आपका सी यू सी टी का क्या पैटर्न रहने वाला है, तो और इसमें थोड़ी सी हम जो है सही से तैयारी कराएंगे आपकी। वैसे अभी जो है आदिकाल के प्रश्न चल रहे हैं, इंपॉर्टेंट हैं, और इसमें मैं सौ से डेढ़ सौ क्वेश्चन लेके आऊँगा आदिकाल के ही, क्योंकि अभी आप पे पाँच से छः महीने हैं, तो पाँच से छः महीने के अंदर अंदर आपका पूरा सिलेबस जो है मैं कवर करा दूंगा। मॉक टेस्ट तो आपके डेली टू डेली चल ही रहे हैं, समझ गए। तो मिक्स क्वेश्चन हम वहाँ से मारेंगे, हिंदी साइड टू पॉइंट ज़ीरो से करेंगे। और यहाँ से हम जो है जो मास्टर क्लास है, मास्टर क्लास का कहना है मतलब जो आदिकाल के केवल इंपॉर्टेंट प्रश्न होंगे, जो कि आदि आदिकाल के हो गए या वीर गाथाकार, भक्तिकाल, जो चैप्टर वाइज चलेगा, तो उसमें हम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेंगे और डेली टू डेली इसको करेंगे हम नौ बजे रात के समय में, समझ गए। तो सी यू सी टी जो जी के जी एस की क्लास हो रही है वो छः बजे शाम के समय आती है, वो भी आप करा करिए। मॉक टेस्ट नौ बजे सुबह में आते हैं हमें हिंदी के लिए, वो भी करा करिए। सभी क्लासेस करेंगे तभी आपका जो है एक अच्छी यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन होगा। और सी यू सी टी से एक मुझे और इन्फॉर्मेशन मिल रही है, बाकी सर्वर से जैसे मैंने बात करी है दिल्ली यूनिवर्सिटी से, तो मुझे कुछ और इन्फॉर्मेशन मिल रही है, तो वो भी मैं जो है अगली वीडियो में आपको प्रोवाइड कराऊंगा। सी यू सी टी का क्या पैटर्न रहने वाला है सभी यूनिवर्सिटीज़ का मैं एक बार और अच्छी तरीके से बताऊंगा। जो लास्ट ईयर हुआ है सी यू सी टी में कैसे एग्जाम हुए हैं, तो उस हिसाब से मैं आपको बताऊंगा जो है अब इस बार कैसे होने वाला है, समझ गए। तो वो इन्फॉर्मेशन आपको अगली वीडियो में प्रोवाइड होगी। बिल्कुल आज की वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं। जय हिंद, जय भारत।